Hello everyone, कैसे हो आप सब यार, hoping that आप सब बहुत बहुत अच्छे होगे तो आज आप सबी के लिए मैं एक important information लेकिया हूँ clarification लेकिया हूँ, ताकि आप speculations में समय वेस्ट ना करें तो आज देखिए बहुत सारे students actually ये speculate कर रहे थे और सोच रहे थे लिमा में थे कि क्या इस बार slayvers का reduction होगा for IAT JEE 2022 तर देखिए पिशली बार का जैसा scenario था, similar scenario इस बार भी है पिशली बार slayvers का reduction कई जगा हुआ था, जैसे कुछ boards में slayvers का reduction हुआ था कहीं पे नहीं हुआ था, because COVID-19 के scene की वज़े से, scenario की वज़े से जो many months का academic loss हुआ था, उस कारण कई जगा boards ने slayvers को कम किया तो उस कारण पिशले साल भी speculation चल रहा था कि JEE and NEED के exam में slayvers का reduction हो जाएगा, लेकिन असल में ऐसा नहीं हुआ तो अगर इस बार की बात करें तो इस बार भी slayvers reduction होने के chances बहुत ही कम है negligible से chances हैं और देखो कई boards ने भी in fact clarify किया भी recent एक news आया था जिसमें Assam का जो high school board है उन्होंने clear किया है कि वो जो उनका slayvers है उसको reduce नहीं करेंगे क्योंकि slayvers reduction करने से सबसे बड़ा नुक्सान NEED and JEE aspirants को होगा और यह उन्होंने बिल्कुल clear किया है तो इसलिए आपको पूरे slayvers के हिसाब से ही तयारी करनी है आपको यह expect नहीं करना है कि slayvers इतने से इतना हो जाए जितना है जितना भी slayvers से उसको धंग से करें that would be the best of the things क्योंकि इसमें काफी time हम waste कर देते हैं ओके dear students अच्छा आप सभी के लिए एक important information आप में से वो students जो class 11 plus 12 का slayvers complete करना चाहते हैं अगले कुछ महीनों में वो ATP star के batches को join कर सकते हैं जिसमें one of the batch name is 113.0 जो J main specific है और second one is warrior 3.0 जो J main and advanced 2022 के लिए हैं तो अगर आप इन batch में enroll करना चाहते हैं scholarship पाना चाहते हैं तो google form description में दिया है उसको आप जरूर फिल करें ओके गाईज बाकी आप अपनी तयारी अच्छे से करते रहिए next किस topic पे आपको वीडियो चाहिए वो आप जरूर comment section में मुझे बदाईए okay guys bye bye take care and keep preparing well